आज मैं आपके लिए एकदम परफेक्ट तरीका लेके आई हूँ भटूरे बनाने का। एकदम फूले फूले भटूरे आपके बनेंगे एक ही बार में एकदम परफेक्ट तरीके से। तो ये देखिए एकदम फूला फूला भटूरा बन रहा है, तैयार हो रहा है। और ऐसे ही भटूरे आपके घर में बनेंगे, आपके इतने टेस्टी और फूले फूले एकदम गुब्बारे की तरह। तो ये देखिए भटूरे कैसे एकदम गुब्बारे की तरह फूल रहे हैं। ये बिल्कुल आपको वीडियो लास्ट तक देखनी पड़ेगी, तभी आपको समझ में आएगा कि क्या चीज़ भटूरे में हम ऐड कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं, क्या गलती हम करते हैं बनाते वक्त। तो आपको इस वीडियो में पूरा समझ में आएगा। तो ये देखिए भटूरे को मैं अंदर से दिखा रही हूँ, जो जाली पड़ती है भटूरे में बिल्कुल ऐसी ही जाली पड़ी हुई है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। और कब तक ये लास्ट तक एकदम भटूरा जो है हमारा क्रिस्पी रहे, ये भी मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। तो ये देखिए कितना बढ़िया भटूरा बनके तैयार हुआ है, ऑयली नहीं है अंदर से, ऐसा कुछ नहीं है। तो ऐसे ही भटूरे आपके बनेंगे घर पे। तो इसके लिए दो कप मैदा लेना है और मैदा को हमेशा भटूरे बनाने के लिए छान लेना है। तो दो कप मैदा हम यहाँ पे ले लेते हैं और उसको छान लेते हैं। ये काम आपको करना बहुत ज़रूरी है, इससे जो भटूरे हैं आपके बहुत ही बढ़िया बनेंगे, छानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे दो कप मैंने मैदा ले लिया है, आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे और एक ख़ास बात, आप जिसमें मैदा जब गूंदेंगे तो आपको उसके लिए बड़ा बर्तन चाहिए ताकि उसको अच्छे से मल सके। अब दो चम्मच यहाँ पे मैं सूजी ले रही हूँ, तो सूजी डाल देंगे और यहाँ पे एक चौथाई चम्मच लेंगे चीनी और नमक डालेंगे एक छोटा चम्मच और यहाँ पे इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। चीनी इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो भटूरे का कलर है फ्राई करते वक्त वो बहुत बढ़िया से आए। तो यहाँ पे मैंने इसको देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें मिलाने वाली हूँ वन फोर्थ कप यहाँ पे मिला रही हूँ मैं दही। तो दही मिला लेंगे, दही बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं लेनी है, बहुत ज़्यादा मीठी भी नहीं लेनी है, बीच की लेनी है और इसको अच्छे से कर लेंगे यहाँ पे हम मिक्स। तो पहले मिक्स कर लेंगे, पहले ही हम पानी ऐड नहीं करेंगे। इससे पहले हम यहाँ पे एक चीज़ और डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल रही हूँ एक पैकेट में यहाँ पे इनो का डाल रही हूँ, पूरा यहाँ पे मैं इनो डाल दूँगी। इसी के साथ दो चम्मच में दो छोटे चम्मच तेल के डाल रही हूँ, तेल बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना जाता है। तो यहाँ पे अब बस फिर से इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो यहाँ पे अब डाल लेते हैं। अगर आप इनो नहीं डालना चाहते हैं तो वन फोर्थ टीस्पून इसमें बेकिंग पाउडर डालिए और वन फोर्थ टीस्पून इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से ये मिक्स हो गया है। और यहाँ पे अब करना क्या है, देखिए मैंने यहाँ पे लिया है गरम पानी, मैंने यहाँ पे लिया हुआ है गुनगुना गरम पानी। थोड़ा थोड़ा करके हम यहाँ पे डो सेट करेंगे। रोटी से थोड़ा सा डो सॉफ्ट रहेगा, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं उससे हमें यहाँ पे थोड़ा सा सॉफ्ट डो तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और यहाँ पे देखिए गूंदेंगे। यहाँ पे मैदे को अच्छे तरीके से गूंद लेंगे। मैं आपको दिखा रही हूँ, वीडियो बिल्कुल बीच में कट नहीं कर रही हूँ। कुछ लोग गलती कर देते हैं कि कितना पानी डाल के गूंदना है, क्या करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूंदेंगे ना तो आपको अंदाज़ा रहेगा और आपका मैदा बहुत ज़्यादा गीला नहीं होगा। बाहर जो हम भटूरे खाते हैं उसका जो मैदा का जो डो होता है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, एकदम ढीला होता है। घर पे हम उसे हैंडल नहीं कर पाएंगे और ना ही हमारे पास इतने बड़े बड़े बर्तन होते हैं। तो यहाँ पे हमें इस तरीके का डो लगाना है कि हम उसको हैंडल भी कर सकें। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बता रही हूँ कितना सॉफ्ट यहाँ पे हमें डो चाहिए। अभी देखिए मैंने इसको जो है थोड़ा सा यहाँ पे चिपचिपा हो गया है, लेकिन अब इसको ना हमें उठा उठा के फेंकना है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से उठा उठा के ना कम से कम 10 से 15 बार इसको हमें फेंकना है, ये डो चिकना हो जाएगा। देखिए कितना चिकना हो गया है यहाँ पे डो। मैंने कुछ भी नहीं किया है इसको, बस एकदम उसको उठा उठा के फेंका है और इतना सॉफ्ट डो यहाँ पे लग के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसको मोड़ेंगे ताकि ऊपर का पोर्शन ना एकदम सॉफ्ट आ जाए, एकदम बिल्कुल इसमें कोई भी लाइंस ना रहें। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसको यहाँ पे रखेंगे और इसके ऊपर ना हम थोड़ा सा ऑयल डाल के और इसको ना अच्छे से कोट कर देंगे ऑयल से, ताकि ये आटा सूखे नहीं। और इससे क्या होगा, आटा सूखेगा नहीं, बिल्कुल वैसा ही सॉफ्ट रहेगा। और इसको गीले कपड़े से हमें ढक के रख देना है। गीला कपड़ा एकदम ऐसा नहीं कि पानी टपक रहा हो, हमें निचोड़ देना है पानी को, और गीला कपड़ा होना चाहिए, मॉइस्चर उसमें रहना चाहिए। तो बस इसको रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए ढक के। पंद्रह मिनट बाद देखिए यहाँ पे डो अच्छे से सेट हो गया है, सूजी भी इसमें अच्छे से सेट हो गई है। और यहाँ पे बस एक बार थोड़ा सा मैं हल्का सा इसको मसल ले रही हूँ। अब देखिए करना क्या है, लोई तोड़ने के लिए हमें करना क्या है, एक बॉल टाइप में इसको बनाएंगे इस तरीके से, हाथों से हमें इस तरीके से इसको अंदर की साइड इसकी जो पोर्शन है आटे का वो करना है। इससे क्या होगा, ऊपर का जो ये पोर्शन है ना एकदम प्लेन हो जाएगा। बस यहाँ पे अब लोई देखिए किस तरीके से तोड़ना है। यहाँ पे इसको देखिए अंगूठे के बीच में पहले मैं हाथ को थोड़ा सा ग्रीस कर ले रही हूँ, तेल इसमें गरम तेल डाल देंगे ताकि ये चिपके नहीं डो। अब यहाँ पे देखिए किस तरीके से इसको तोड़ना है। यहाँ पे इस तरीके से अंगूठे और उस हाथ के बीच में इसको फंसा के इस तरीके से निकालना है तो एकदम परफेक्ट लोई आपकी निकल के आएगी। जितना बड़ा आप भटूरा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप लोई तोड़ सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से तोड़ रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना चिकना यहाँ पे जो है लोई टूट रहा है। तो बस यहाँ पे इसी तरीके से इसको अंदर की साइड फोल्ड करते जाना है और लोई को तोड़ते जाना है। इस तरह से बनाएंगे तो आपके भटूरे एकदम फूले फूले एकदम परफेक्ट बनके तैयार होंगे। लोई को इसी तरीके से तोड़ना है, जिस तरह से इसको प्लेन कर करके, अगर आपने इस तरीके से नहीं तोड़ा तो आपके जो भटूरे हैं वो तलते वक्त जो है ना वो फूलेंगे नहीं। तो बस यहाँ पे देखिए यहाँ मैंने सात भटूरे यहाँ पे बनके तैयार किए हैं और जो लोई है वो तैयार हुई है। अब क्या करना है, यहाँ पे फिर से मैं इसको ढक के रख दे रही हूँ दस मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। दस मिनट बाद अब क्या करना है, इसको बेलना शुरू करना है। तो यहाँ पे मैं देखिए पहले जो रोलिंग पिन है, बेलन है, इसको भी अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे ताकि बेलते वक्त ना चिपके नहीं मैदा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्लिपरी है वो चिपके नहीं इसलिए। और यहाँ पे जो हम जिस पे बेलने वाले हैं उस पर भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे अच्छे तरीके से। ये मैं गरम तेल इस पर लगा रही हूँ। अब यहाँ पे एक लोई लेंगे और उसको बेलना शुरू करेंगे।
आप गोल या ओवल शेप में किसी भी शेप में इसको बेल के तैयार करिए। गरम तेल मैंने डाल दिया है ताकि ये बेलने में बहुत आसान आसानी हो जाए बेलने में। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको बेलेंगे हल्के हाथ से, एकदम इस पर ज़ोर लगा के नहीं बेलना है, नहीं तो मैदा बेलते वक्त ना फट जाएगा इस तरीके से, और बहुत मोटा नहीं रखना है इसको। तो यहाँ देखिए मैंने एक भटूरा बेल के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे तेल जो है ना बहुत गर्म होना चाहिए, धुआँ निकल रहा हो तेल से, इतना गर्म होना चाहिए। अब देखिए इस तरीके से इसके ऊपर तेल डालना शुरू करना है और थोड़ा सा जैसे ये फूलेगा ना इसको हमें पलट देना है। तो इसको मैं पलट दे रही हूँ और देखिए कैसे ये गुब्बारे की तरह ना एकदम फूल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए भटूरा जो है फूल गया ना एकदम बढ़िया तरीके से। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे भटूरे तैयार करने हैं और देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। इसमें चीनी हमने इसीलिए डाली थी ताकि कलर जो है ना वो बहुत बढ़िया आ जाए। तो यहाँ पे देखिए भटूरा एक तैयार है। मैं आपको अभी एक और तल के दिखा देती हूँ कि किस तरीके से इसको तलना है। इस तरीके से डालना है और इसके ऊपर तेल डालना शुरू करना है। तुरंत ही इसके ऊपर तेल डालते जाएंगे और जब ये थोड़ा सा फूलेगा ना तो इसको पलट देंगे और फिर से इसके ऊपर तेल डालेंगे। तो ये देखिए भटूरा कितना बढ़िया से फूल चुका है। घर पे आप बनाइए इसी तरीके से, बहुत भट-, बढ़िया भटूरे बन के तैयार होंगे। और बनने के बाद इसमें ना बिल्कुल भी जो है तेल नहीं रहेगा, जैसे कि आपने वीडियो में देख ही रहा है। देखिए, तो आपको वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें।